डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, ये Class 4 का हिंदी बुक है, चैप्टर 3, और इस चैप्टर का नाम है Ratnakar. Ratnakar एक डाकू का नाम था और वह Ratnakar डाकू से किस प्रकार वाल्मीकि बन जाता है, उसके जीवन में किस तरह की घटना होता है, उसी को इस चैप्टर में बतलाया है। तो इस तरह के चैप्टर को बच्चों को बहुत ज़रूरी है कि इस कहानी को जानना चाहिए। तो आइए मैं आप लोगों को पढ़कर बतलाता हूँ। बहुत पहले की बात है, देश के चारों ओर सुंदर उपवन, पवित्र तपोवन और घने वन थे। उनके आसपास गांव थे। बहुत से गांवों के बाद नगर बसा हुआ था, परंतु यह कथा नगर ग्राम की नहीं, एक वन की है। उस समय की बात है जब बहुत ही जंगल, हरे भरे जंगल हुआ करते थे और नगर जो है, शहर बहुत दूर दूर में बसे हुआ, बसा हुआ करता था। एक बार नारद मुनि तपोवन से एक वन में जा रहे थे। उस वन में Ratnakar नामक दस्यु रहता था। दस्यु मतलब लुटेरा हो गया, डाकू हो गया। तो नारद मुनि जिस वन से जा रहे थे उसी वन में एक डाकू रहता था। Ratnakar वन में आए लोगों को लूट कर अपना जीवन बिताता था। तो Ratnakar जो है उस वन में छुपा हुआ रहता था और वहाँ से गुजरने वाले लोगों को लूटता था और उसी तरह अपना जीवन बिताता था। वह भयानक लुटेरा डकैत था। नारद जी को Ratnakar ने घेर लिया। तीर धनुष और भाले से सजे धजे दस्यु ने कठोर स्वर में कहा, जो तुम्हारे पास है निकाल कर रख दो। तो लुटेरों का काम यही था कि उस रास्ते से गुजरने वाले लोगों को, रास्ते से गुजरने वाले राही का जो भी सामान रहा करता था वह लूट लिया करता था। तो उसी तरह से नारद जी गुजर रहे थे और Ratnakar ने उसे देख लिया और उसके सामने आ गया और उसने कहा कि जो कुछ भी तुम्हारे पास है वो निकाल कर रख दो। नारद जी ने उत्तर दिया, मैं साधु हूँ, मेरे पास तो कुछ नहीं है, मैं क्या दूँ? मुझसे बहाना मत करो, प्राण बचाना चाहते हो तो मेरी बात मान जाओ, इस जंगल में मेरा राज्य है, Ratnakar ने धमकाया। तो जब तक डाकू सामने वाले व्यक्ति को डराता नहीं था, धमकाता नहीं था, तो वो कुछ भी अपना निकाल कर नहीं दिया करता था। लेकिन नारद जो था एक ऋषि था, एक साधु था, उसके पास कुछ भी नहीं था। तो नारद ने क्या कहा, मुझे मारकर पाप क्यों कमा रहे हो? बहुत दिनों से तुम लूटमार कर पाप इकट्ठा कर रहे हो, ऐसा क्यों कर रहे हो? नारद जी ने पूछा। इस तरह से नारद जी उसको बतलाने की कोशिश कर रहे हैं कि जो तुम कर रहे हो वो पाप है, ऐसा क्यों कर रहे हो? मुझे परिवार चलाने के लिए धन चाहिए, इस जंगल में लूट मार से धन कमा रहा हूँ, तुम पाप पुण्य की बात करके भागना चाहते हो? तुम नहीं भाग सकते, Ratnakar ने कहा। Ratnakar उसके पीछे पड़ा हुआ था कि किसी भी स्थिति में उसे निकलने नहीं दूंगा और मैं उसके पास जो कुछ भी धन होगा उसे लेकर ही रहूँगा। इसीलिए वह विषय से भटकना नहीं चाहता था और नारद उसे दूसरा कुछ ही पाप पुण्य का पाठ पढ़ा रहा था। इसीलिए वह कह रहा था कि किसी भी तरह से तुम भाग नहीं सकते, तुम मुझे पाप पुण्य का पाठ नहीं पढ़ा सकते। अब आगे क्या हुआ, नारद फिर उसे बतलाता है, लूट मार पाप है दस्यु, समझो, धन तो परिवार के लोग पा रहे हैं, तुम्हारे पाप को भी वे अपनाएंगे क्या? कि तुम तो पाप कर रहे हो अपने परिवार के लिए, सभी को इसमें धन उसे मिल रहा है, सभी का हिस्सा है, लेकिन क्या तुम्हारे पाप में वे भागीदारी बनेंगे, वे तुम्हारे पाप को अपनाएंगे? नारद जी ने समझाने की कोशिश की। इस पर Ratnakar क्या कह रहा है, इस बात को समझने की ज़रूरत है साधु, पर तुम तो भागने के चक्कर में हो, मैं तुम्हें भागने नहीं दूंगा। डाकू ने कहा कि ये समझने का विषय ज़रूर है, लेकिन मैं तुम्हें भागने नहीं दूंगा। मैं भागना नहीं चाहता, तुम मुझे पेड़ से बांध दो, फिर घर जाकर सबसे पूछो कि तुम्हारे पाप में वे शामिल होंगे या नहीं। नारद जी ने समझाया कि परिवार के जो भी लोग हैं वो सभी को वो धन मिल रहा है जो तुम कमा रहे हो, लेकिन क्या सभी लोग पाप के भागी बनेंगे? क्या वे सभी तुम्हारे पाप में शामिल होंगे? नारद जी ने समझाया। Ratnakar को नारद जी पर थोड़ा विश्वास हुआ। उसने उन्हें पेड़ से बांध दिया। वह स्वयं पूछताछ के लिए घर चला गया। अब Ratnakar डाकू जो है नारद जी को पेड़ पे बांध देता है और वहाँ से घर चला जाता है अपने घर के सदस्यों से पूछने के लिए। घर पर पत्नी तथा बेटों ने उसे खाली हाथ आते देखा। सबको अचरज हुआ। मुख पर गंभीरता छाई हुई थी। वे समझ नहीं सके कि हमेशा कुछ न कुछ लेके आता है, लेकिन आज खाली हाथ क्यों आ रहा है। Ratnakar ने पूछा, मैं पाप करके धन कमाता हूँ, इस धन में सबका हिस्सा है, मेरे पाप में भी सबको हिस्सा लेना है। Ratnakar ने उन लोगों के कहा कि मैं तो पाप करके धन कमाता हूँ कि उसी धन में आप लोग को भी हिस्सा है, तुम लोग को हिस्सा मिलता है, तो मेरे पाप में भी तुम लोग को हिस्सा लेना है। सबने एक साथ उत्तर दिया, हम पाप में भाग नहीं लेंगे। परिवार को खिलाना तो उसका कर्तव्य है कि परिवार को खिलाना पिलाना पालन पोसना उसका कर्तव्य है, लेकिन हम पाप के भागी नहीं बनेंगे। यह सुनकर Ratnakar की आंखें खुल गई। वह अपने आप पर पछताता नारद जी के पास आया। उसे पता चल गया कि नारद जी जो कह रहे थे वही सत्य है। उन्हें बंधन से मुक्त कर दिया, क्षमा मांगी, पाप को छोड़ने की प्रतिज्ञा की और नारद से उसने क्षमा मांगा और फिर उसने कहा कि मैं आज के बाद किसी भी तरह का अपराध, किसी भी तरह का पाप नहीं करूंगा। नारद जी ने कहा, अच्छे कर्म से जीवन को जीना धर्म है, मानव जन्म की सफलता है। पाप से पशु मत बनो, इसके लिए भगवान से क्षमा मांगो। नारद जी उसे बतलाए कि मानव जीवन की सफलता इसी में है कि धर्म से जीवन जियो, धर्म के अनुसार जीवन जियो। Ratnakar ने सिर झुकाकर नारद जी के वचन को सुना, भगवान की भक्ति में लग गया। Ratnakar ही वाल्मीकि बन गया। इन्हें हम आदि कवि मानते हैं। वाल्मीकि ने ही संस्कृत भाषा में रामायण लिखी है। एक बुरा मनुष्य विश्व का महाकवि बन गया, अधर्म से धर्म के पथ पर बढ़ गया, पाप से पुण्य के मार्ग पर चल पड़ा। इस तरह से किसी भी व्यक्ति के जीवन में कितना बदलाव आ सकता है, ये उसके सोच पर है, जीवन जीने के मार्ग अपनाने पर है। इस तरह से यह चैप्टर यहाँ पे समाप्त हो जाता है। वाल्मीकि को हम लोग जानते हैं, उन्होंने रामायण की रचना किया।
वाल्मीकि ने ही रामायण की रचना की है संस्कृत भाषा में और फिर उसको हिंदी भाषा में तुलसीदास ने रामायण को लिखा है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस है। सबसे पहले यहाँ पे शब्दार्थ दिया हुआ है, जैसे कि सभी चैप्टर्स में दिया रहता है। और यहाँ पे संधि करने के लिए तो संधि किया हुआ है, Ratnakar का यहाँ पे संधि विच्छेद किया हुआ है। तद्भव और तत्सम शब्द यहाँ पे जो आए हुए हैं उसको दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर में निम्नलिखित वाक्यों के मोटे अक्षर का लिंग बताएं, ये स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, जैसे कथा हो गया, नगर, बात, विश्वास, क्षमा, प्रतिज्ञा। तो इसका आंसर जो है यहाँ पे शायद आपको सही से ना दिख रहा हो, मैं आपको स्क्रीन पे दे दूंगा, उससे आपको पता चल जाएगा कि ये स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। और यहाँ पे इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है जो कि कुछ सेवन क्वेश्चन है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दे देता हूँ। चैप्टर थ्री का यह क्वेश्चन आंसर है। Ratnakar कौन था? Ratnakar एक दस्यु था, लुटेरा था। नारद मुनि के साथ Ratnakar ने क्या किया? Ratnakar ने नारद मुनि को पेड़ से बांध दिया। नारद जी ने Ratnakar को क्या समझाया? नारद जी ने Ratnakar को समझाया कि घर में जाकर पूछो कि तुम्हारे परिवार के लोग तुम्हारे पाप में शामिल होंगे या नहीं। इसके आगे यहाँ पे दिया हुआ है, Ratnakar ने घर जाकर क्या पूछा? Ratnakar ने घर जाकर पूछा, मैं पाप करके धन कमाता हूँ, इस धन में सबका हिस्सा है, मेरे पाप में भी सबको हिस्सा लेना है। आगे क्वेश्चन दिया हुआ है, Ratnakar ने घर जाकर क्या पूछा? Ratnakar ने घर जाकर पूछा, मैं पाप करके धन कमाता हूँ, इस धन में सबका हिस्सा है, मेरे पाप में भी सबको हिस्सा लेना है। Ratnakar में क्या परिवर्तन आया? Ratnakar में महान परिवर्तन आया, वह भगवान की भक्ति में लग गया। Ratnakar क्या बना? Ratnakar महर्षि वाल्मीकि बना। वाल्मीकि को हम क्या कहते हैं? वाल्मीकि को हम आदि कवि कहते हैं। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर हमारा वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होता है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलेंगे।